नमस्कर दोस्तो श्वागतियाप शभी का फिर सी एक न्यू वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम रुपए का हिसाब करना सुखेंगे रुपए का हिसाब दोस्तो आप सभी का काफी डाउट रहता है कि अगर आपको कुछ रकम दे दिया जाए उसमें पुशा जाए कि इतने रुपए की नोटों की जो स्तंखिया है इस रकम में कितना होगा तो अब कैसे बताएंगे आसान तरीका क्या है आज की इस विडियो में हम काफी आसानी से सीखने वाले हैं तो देखिए हमारे कोशन क्या है इसको ध्यान पूर्बग पढ़ना है और काफी आसानी से सल्व करेंगे हमारे कोशन बोल रहा है 500 रुपए में 20 रुपए का कितने नोट आएंगे दोस्तों 500 रुपए में 20 रुपए का कितने नोट आएंगे यहाँ इसमें 20 रुपए का नोट कितना होगा है नोटों की संखिया हमको बता करना है तो लिखेंगे यहाँ पर solution में क्या लिखेंगे यहाँ पर 20 रुपए की नोटों की संख्या बराबर क्या लिखेंगे 20 रुपए की नोटों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा यह रुपए का सिंबल है जो भी 12 एमाउंट है सबसे पहले उसको लिखेंगे और इसमें divide कर देंगे जो छोटा amount है जिक हमको 20 रुपए के note चाहिए न तो हम इसमें 20 से divide कर देंगे एक zero से एक zero कट गया दो से भाग करेंगे 50 में 25 पर में जाएगा यानि जो note की संखिया हो गए न 20 रुपए की वो हमारा 25 हो गए दोस्तो हमारा सेकेंड कुशन बोर रहे है, 440 रुपए में 5 के कितने सीखे होंगे इन्हें 5 रुपए के कितने सीखे होंगे यही हमको ग्यात करना है लिखेंगे हैं पर solution, solution में क्या लिखेंगे देखिये सबसे पहले कितना है? 440 रुपए है तो सबसे पहले से 440 रिखेंगे हमको 5 रुपई के कितने चाहिए सीखे चाहिए यानि सीखों की संखिया बता करना है तो इस 5 से 440 रुपई में डिवाइट कर देंगे अब देगे कितना होगा 5 से डिवाइट करेंगे तो 5 के पहड़ा में 44 तो नहीं आता है लेकिन 44 से थुड़ा सकम 40 आता है कितने वाइट में पाना वाठे कवोथा है 40 यानि 8 वाइट में 40 हो जाएगा 44 ही तो इसमें से 4 बचेगा उस 4 को 0 को पहले लगाएग तो जाएगा 40 और 5 के पहड़ा है चालेस फिल से पाना वठे के चालेस यहां पर जो है ना 440 रुपाई में पांच का जो सीखा होगा 88 होगा इने सीखो कि संक्या जो है ना 88 सीखे होंगे कितना होंगे 88 सीखे और इसी तरीका से रुपाई का हिसार किया जाता है अगर फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट केजिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको किलियर कर दूँगा हाला कि कोई डाउट नहीं रहना चाहिए मैं आपको काफी आसाने से बतार दिया हूँ दोस्तों अगर इस चल्ब पर पहले मैंट चल्ब को सब्सक्राइब जरूर कीजएगा और नोटिफिक्शन बेल को प्रेस करके औल सेलेक्ट कर लीजएगा उससे क्या उसके मरे नेव वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिलता रहेगा और आपके जो भी मैथ तेरियम चलती रहेगी और आपका मैथ काफी स्ट्रॉंग हो जाएगा